अज बाबा दी सकार मुली 11 अगस्त 2021 बाबा नी किया कि मिठे बच्चे बाप मिठी ते मिठी सक्रीन है ऐसलई ओर सब गल्ला छड इक बाप नू याद करो ता मिठी सक्रीन बन जाऊंगे फिर प्रशन है तुसी बाप द्वारा शिरी मत लेके किडे संसकार अपनी अंदर पर देऊं उत्तर है पविश्य विच बगैर बजीर सारे विशव दे उपर राज्य करन्दा तुसी एथे आये ही हों पविख्य राजदानी चलांदी शिरी मत लेन वास्ते ते बाप तुहाननू एहुजी शिरी मत दिन्दा है जिस शिरी मत नाल पूरा अधा कलप तुहाननू किसे दी राजदी दरकार नई रेन्दी राज ओननू लेनी प्यंदी है जिन्ना दी बुद्धी कमजोर होवे तक गीत है तुमी हो माता तुमी पिता हो यानि पगवान ही किये सड़ा माता भी है ते सड़ा पिता भी है ओम शान्ति मिठे मिठे रोहानी बच्चे ने गीत सुनेया एक गीत की ने किया कि मिठे मिठे रोहानी बच्चे जरूर रोहानी बाप ही कै सकदा है ते मिठे मिठे रोहानी बच्चे हुन सामनी बैठे हैं ते बोत प्यार नाल बाप बच्चे नू समझा रहे है हुन तुसी जान दे हूँ किस सिवाई रोहानी बाप दे सार्यानू सुख शान्ती देन वाला ते सार्यानू दुखा तो लिबरेट करन वाला दुनिया विच और कोई नहीं है ऐसलाई दुख विच पुगवान नू याद कर दे हां तुसी बच्चे पुगवान दे सामने बैठेयों जान देयों बाबा सानू सुख दाम दा लाइक बनान दे है सदा सुख दाम दा मालिक बनान वाला बाप तो अडे सामने आया है तुसी समझदे हूं कि सामने सुननना ते दूर रहके सुनन विच बहुत फरक है मदबन विच तुसी सामने आंदे हूं ऐसलाई मदबन मशूर है मदबन ब्रिंदा वन विच ओनने क्रेशन दा चितर दिखाया है प्रन्तु कोई क्रेशन हैता है नी एथे ताँ नीराकार बाप तुसी बच्चियानाल मिलदा है वी एथे ताँ स्वेंपगवाना के थोड़े सामनी हुन्दा है बच्चियानू मिलदा है तुसी कड़ी-कड़ी मना हर पल आवदे आपनू आत्मा निश्चे करो कि मैं आत्मा शिब बाबातों वर्सा लेन आई ह सारे कलप विच इक ही समय आंदा है एहे कलप दा बड़ा सुहावना संगम युग है इस दा नाम है पुर्शोत्तम एही संगम युग है जिस विच सारे मनुष्य उत्तम बन देने हुन्दा सारे मनुष्य मात्र दी आत्मा तमो परदान बन चुकी है जो फिर सतो परदान बननी है सतो परदान है तमनुष्य उत्तम हुन्देने तमो परदान हों नाल मनुष्य कनिष्ट हो जान्देने ता आत्मा मनुँ बाप बैठ समझान्दे है सारा पाट आत्मा ही बज्जान्दी है ना की शरीर भाबा केंदे वी आत्मा ही है जो किये स्थर्तियु ते पाट बज़ांदी है ना कि शरीर आत्मा नुहीं आपां कनेश्ट केंदे यां ते आत्मा नुहीं आपां उत्तम केंदे यां आत्मा ते शरीर जोदो दोन्ना दा मेल हुंदा है ओदो ही पाट बज़दा है तो हड़ी बुद्धी विच आ गया है कि असी आत्मा असुल विच निराकारी दुनिया ते शान्ती ताम दी रहन वाली है ए गाल किसे नू पताई नहीं है ना खुद समझ दे ना समझा सकदे है तो हड़ी बुद्धी दा ताला हुन खुले है दुनिया वाले तां ए जड़ी गाल है ए ना ता खुद समझ दे है ते ना ही किसे नू समझा सकदे है पगवान केंदे भी तो हड़ी बुद्धी दा ताला तां हुन खुले है तुसी समझ दियों कि ब्रोबर असी आत्मा पर बजान वास्ते, फिर णंबर वार आंदे जान्दे हा, सारे अक्टर्ज इकठे नहीं उंदे। आके तो अनुआवदी पहचान मिली है कि आत्मा ता असल विच शान्ती ताम दी रहन वाली है, एथे अंदी है पाट बजान वास्ते. बाप सारा टाइम पाट नहीं बजान दे, यानि पगवाने सतर्ति उत्ते आके जड़ा हे पांज हजार दा स्रिष्टी दा चक्कर है, ओदे विच पाट नहीं बजान देगे. ते असी आत्मा मां पाट बजान दे बजान दे तमो परदान बन चुके हाँ. हुन तुसी बाप दे सनमुख आए हूं, हुन तुसी पगवान दे सामने आए हूं, ता पगवान तो सुननन विच किन्ना मजा आंदा है? एनना मजा ता मुरली पड़न विच वी नहीं आंदा. यानि पगवान्दे सामने पहले कौन आत्मवान धिया हैं जो की इस सत्यूगी शरिष्टी विच पहले पहले पाथ बजान धिया हैं तुसी जान दियों कि पारत गोड गोडेस दा स्थान सी गा जो की हुन नहीं है चित्तर दिखन वी चांदे है जरूर, पहले पहले असी सारे देवी देवता सीगे, अपने पार्टनू याद करांगे कि पुल जामांगे, वी असी आप दे हुन पार्टनू जेडा कि असी देवी देवता सीगे, वी उनू याद रखांगे कि पुल जामांगे, बाप केंदा तो तुसी एहे पाट बजाया है जिनू ड्रामा केया जान्दा है नई दुनिया फिर पूरानी हुंदी है पहला पहला उपरतों जो आत्मामा आंधिया हन वो गोल्डन एज विच हुंदिया है ए सारियां गल्ला हजे तो हड़ी बुद्धी विच आया है सत्यो गादी विच तां तुसी जो पाट बजाया सी ओ पाट बजाया तुसी विशव दे मालिक मा राजा मा रानी सीगे ते तो हड़ी राजधानी सीगी हुन ओ राजधानी है नहीं हुन तुसी सिखरेयों की राजाई कीमे लैनी है ते उथे कोई बजीर भी हुंदाई नी, राय देन दी कोई दरकारी नी हुंदीगी उथे ता शिरी मत दे नाल स्रेश्ट ते स्रेश्ट बन जन दी हां फिर ओनानू कोई दूसरे दी राय लैन दी धरकार नहीं रैन दी अगर कोई राय लवे, ता समझया जाऊगा कि यन दि बुद्धी कमजोर है हुन तो हान्नू शिरी मत मिल दी है, वो सत्युग विच वी काईम रहन दी है यानि हुन तो नू जो पगवां दी शिरी मत मिल दी है, इस शिरी मत किये जो साधी बुद्धी नू सद बुद्धी बनां दी है, तब आबा केंदे फिर तो नू सत्युग विच किसे दी वी राय लें दी जरूरत नहीं पोगी, हुन तो हाधी आत्मा फ्रेश हु रही है, हु आत्मा ही केंदी है, कि मैं इस बुद्धी बुद्धी विच वी सारा ज्यान आचुकिया है, आत्मा ही कैंदी है, कि मैं इक शरीर छड दूसरा संसकार अनुसार लेंदियां, जिनू पुनर जनम किया जन्दा है, आत्मा विच ही सारा पाट परिया होया है, जोकि आत्मा बजान्दी रेंदी है, ते अपने संसकारा अनुसार उनू दुज्जा जनम मिलदा है, आत्मा दी दिन प्रती दिन प्योटी दिग्री काट हुन्दी जन्दी है, पतीत अक्षर द्वापर तो बाद चाल्लू हुन्दा है, फिर भी थोड़ा फरक जरूर प्याजन्दा है, जी में की नया मकान बनान दे हां, ता कुछ मिन्या बाद ओदे विच फरक प्याजन्दा है, हुन तुसी समझ दे हूं की पगवान सानू वर्सा देनाया है, जिनना जो पुडशार्थ करूगा ओन्ना पद पाऊगा, बाप दे कोल कोई फरक नहीं है, पगवान दे कोल कोई फरक नी भी कोई किन्नी मेनत करूगा, ओनू ओदे अनुसार पदवी सत्यूग विच मिल जाएगी, तुसी जान देओं की पगवान आत्मावान उपड़ांदा है, ते आत्मा हर एक अपने वासदे ही पुर्शार्थ कर दी है, मेल फिमेल दी द्रिश्टी, मना की मेल फिमेल दी जड़ी आख हैगी है, ओ एत्थे नहीं हैगी, तुसी बच्चे बेहद दे बापतों वर्शा ले रहे हूं, सारियां आत्मावा आपस विच पाई पाई है, जीनु की बाप पढ़ांदे है, वर्शा दिन्दे है, तब बाप ही रुहानी बच्चे आनाल गल कर दे है, कि हे लाडले सिक्की लदे बच्चे, तुसी बोत समय पाड बजांदे बजांदे, हुन आकर मैंनू मिले हूं, सारा कुछ ड्रामा दे विच्च ही नुंद्या होया है, माना इस सारा ड्रामा दे अंदर पाट परिया होया है, शुरू तो लेके अंत तक परिया होया है, अच्छा, मिठे मिठे सिक्की लदे बच्चे आपरती, मात्पिता, बाप दादा याद प्यार ती गुड मोर्ने, रोहानी बाप दी, रोहानी बच्चयानू नमस्टे. रोहानी बच्चयान्दी, रोहानी बाप धादा जीनू याद प्यार, good morning, ते नमस्टे, शुकरिया बाबा, शुकरिया. फिर तार नावस्थे, मुख्या सार हैगा. पहला है ज्ञान रतना नाल अपनी चोली परनी है पगवान जेडी ज्ञान रतन देनाया है उन्ना ज्ञान रतना नू अब दी बुद्धी रुपी चोली विच तारन करना है किसे भी परकारदा शक नहीं करना है जिन्ना हो सके पगवान नू याद करके पुर्शार्थ कर पावन बनना है बाकी परशना विच नहीं जाना है दूसरा है इक बाप नाल सची प्रीत रख बाप समान मिठी सकरीन बनना है इक पगवान नाल ही सच्चा प्यार राख के तुसी की बनना है बाप दे समान ही मिठी सकरीन बनना है वर्दान है र इक दी राय नू रिगाड दे विशव द्वारा रिगाड प्राप्तकरण वाले बालक सो मालिक भव चाए कोई छोटा होवे जावड़ा हर इक दी राय नू रिगाड जरूर दो क्योंकि कोई भी राय नू ठुकराया गोया अपनी आपनू ठुकरान है। अगर आपका किसे दी राय नू ठुकराने आ, तापा उनू नी ठुकरान देगे, आपका आव दी आपनू ठुकराने आ। एसलाई, यदी किसी दे व्यर्थ संकल्पानू कट भी करना हैं, ता पहले उनू रिगाड देवो, उनू सम्मान देवो, फिर शिक्षा देवो। एवी एक तरिका है, जोदो एवे रिगाड देन दा संसकार पर जाऊगा, ततो उनू विशवदे द्वारा भी रिगाड मिलू एसलाई ही बालक्त सो मालिक विशवदे मालिक बनांगे, बुद्धी बेहद विच शुब कल्यांदी पावनानाल संपन होवे। साड़ी जड़ी बुद्धी हैगी है, ओ बेहद विच रहके सार्यांदे प्रती शुब पावनानाल परी होवे। सलोगन है, मस्तक उत्ते सदा साथ दी समरिती दा तिलक लगाना एही सोहाग दी निशानी हैं। मस्तक उत्ते सदा साथ दी, मना आप दे मत्थे उत्ते सदा प्रगवान दे साथ दी तिलक लगाना ही की है सदा सोहाग दी निशानी हैं। अच्छा, ओम शान्ति